नगर निगम प्रशासन द्वारा दो दिनों पूर्व पावर हाउस ओवरब्रिज के नीचे एक कब्जेधारी को हटाकर कब्जा हटाने की खानापूर्ति कर ली गई। पावर हाउस चौक से छावनी चौक के बीच हुए अवैध कब्जों को हटाने सालों से पहल नहीं की गई है।
शहर में हुए अवैध कब्जों को हटाने कुछ एक कार्रवाइयों को छोड़कर बाकी नगर निगम प्रशासन द्वारा केवल खानापूर्ति ही की जा रही है। दो दिनों पूर्व पावर हाउस चौक के नीचे नगर निगम जोन तीन के कर्मचारियों द्वारा अवैध कब्जा हटाने अभियान चलाया गया था। इनमें से केवल एक कब्जाधारी को ही कब्जे की जगह से बेदखल किया गया। इसके अलावा अन्य किसी भी कब्जेधारी पर नगर निगम की टीम ने किसी प्रकार की कोई भी कार्रवाई नहीं की। पावर हाउस चौक में ओवरब्रिज के नीचे अनेकों कब्जे हैं, जिन्हें व्यवसाय करने को गुमटियाँ आवंटित की गई थीं। उनके द्वारा भी गुमटियों को बंद रखा गया है। गुमटियों के सामने निगम द्वारा बिछाए गए चेकर टाइल्स के नीचे बैठकर लोग अवैध रूप से व्यापार करते हैं। इसी तरह सीएसपी कार्यालय पावर हाउस के समीप सड़क किनारे फल ठेला संचालकों ने कब्जा कर रखा है। इन्हें हटाने पूर्व में अभियान तो चलाया गया था, लेकिन अभियान के कुछ दिनों बाद ही यह वापस अपने स्थानों में आकर व्यवसाय करने लगे। इसे देखकर भी निगम के अधिकारी अनदेखा करते हैं। इन कब्जेधारियों के पास बाकायदा बिजली कनेक्शन भी उपलब्ध है। इनकी वजह से दुर्घटना होने का अंदेशा भी बना रहता है, क्योंकि फल ठेला संचालकों के पास खरीदी करने आए ग्राहकों द्वारा अपने वाहनों को नंदिनी रोड में पार्क किया जाता है। इससे सुबह से रात तक यातायात व्यवस्था बाधित रहती है। कुछ लोगों से यह भी जानकारी मिली है कि फल ठेला संचालकों को क्षेत्र के कुछ ऐसे लोगों का समर्थन प्राप्त है, जिनकी नगर निगम में अंदर तक पैठ है, जो बाकायदा फल ठेला खड़ा करवाने के एवज में इनसे पैसे वसूलते हैं। यही वजह है कि अनेकों ठेला संचालक वर्षों से सड़क किनारे अवैध रूप से काबिज हैं। सड़क किनारे ठेला खड़ा कर दुकान लगाकर व्यवसाय करने वाले सभी दुकानदार नॉन वेंडिंग जोन में काबिज हैं। यह सब स्थिति को देखते हुए भी नगर निगम अनदेखा कर रहा है और शहर को अवैध कब्जों से मुक्त करने की बातें अधिकारियों द्वारा कही जा रही हैं। ग्रैंड एशियन news के लिए संजय दुबे।